जैसे ही माल्दीव का नाम आप सभी सुनते हैं आप सभी के दिमाग में वो कौन सी तस्वीर है जो सबसे पहले आएगी इससे पहले कि मैं आपको बताओ कि पिछले तीन दिन में क्या कुछ हो है सबसे पहले प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी के लक्षदीब दौरे की तस्वीरे आपको दिखाते हैं देखे प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी की लक्षदीब की खुबसूरती को किस तरीके से दिखा चाहे नीले समंदर की बात करें हर्याली की बात करें नेचर की बात करें जो कामनेस वहाँ पर है जो शांती वहाँ पर है उसकी बात करते हुई यहाँ पर प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी नजर आये थे लेकिन इनी तस्वीरों के बाद से एक विवाद जो है वो देश के अं लेकिन इस पर राजनिती देश के अंदर जो है जमकर की गई हाला कि कुछ ऐसे नेता है जो विपक्ष के जरूर है लेकिन जब भारत की बात सामने आई तो वह किस तरीके से भारत के साथ खड़े को नजर आए लेकिन इन सब के बीच में आपको एक बहुत चौकाने वाली बा आपको दिखा रहे हैं जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोधी लक्षदीप के दौरे पर पहुचे ऐसी में आप समझें कि जब पहुचे थे उसकी बाद से लगातार जो है पीम ने इस बात की अपील की थी कि लोग जो है वो लक्षदीप जाएं वहां के टूरिजम को बढ इसको लेकर भी मैं आपको बताती हूं लोगों ने साफ तौर पर कहा कि जिस तरीके से भारत की छवी को नुकसान पहुचाने की कोशिश मौल्दीव की तरफ से की जा रही है वो सरासर गलत है कितने लोगों ने अपने स्क्रीन शॉट जो है वो शेयर किये जिसमें वो बता चाहेंगे ना की मौल्दीव इन सब के बीच में आप यह समझें कि देखिया अगर मौल्दीव की जारकी है तो कुछ आकड़े यह बताते हैं खासकर दिसंबर के अगर हम बात करें पिछले साल के दिसंबर की तो देखिए प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी लक्षदीब ज स्वीरे इन तस्वीरों में आपको शांती कामने जो है वो साफ तोर पर नज़र आएगी समंदर की उची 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 उठी हुई लहरे जब आप यहां पर जाएंगे अपने मन को शांत करने के लिए तो जाहिर सी बात है कि प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने लोगों से भी इस बात के अपील किया है कि आप जो है वो भारत की टूरिजम को बढ़ावा दे और लक्षदीप की तरफ बढ़े